घाघरा सरयू नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। ऐसे में बाराबंकी क्षेत्र में जो भी तहसीलें हैं उन क्षेत्रों में जो है कहीं ना कहीं कटान का खतरा भी काफ़ी बढ़ गया है। इस वक्त हम तपे सिपा के पास में हैं और मेरे पीछे देखिए ये जो घाघरा सरयू नदी है किस तरह से जो है लगातार जो आसपास का एरिया है वो कटान कर रही है, जिसके चलते यहाँ पर जो खतरा है वो काफ़ी बढ़ गया है। तपे सिपा का पास में ही यहाँ पर गांव है और लगातार जो घाघरा सरयू नदी है ये धीरे धीरे काट रहे हो। काटते काटते आप देखिए कि आसपास का जो यहाँ पर झोपड़पट्टी है, जो मकान है, उसके पास जो है पहुँचती हुई दिख रही है। ये झोपड़पट्टी है, अभी एक सप्ताह पहले हम लोग यहाँ देखे थे तो यहाँ पर वो नज़ारा कुछ और था, लेकिन आप सामने देखिए कि किस तरह से पास में जो मकान बने हैं, जो जो झोपड़पट्टी है उसके पास से ही पास में जो है कटान हो रही है और लगातार कटान होने के चलते कहीं ना कहीं इनके लिए भी दिक्कतें भी काफ़ी बढ़ रही हैं। और ये बाराबंकी का तपे सिपा गांव है पास ही में, यहाँ के लोगों के लिए चिंताएं बढ़ी हुई हैं और लगातार जिस तरह से जलस्तर बढ़ रहा है तो उससे उससे जो है कहीं ना कहीं जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र के लोग हैं वो ऊंचे पलायन कर रहे हैं। क्या नाम है आपका?
दिनेश कुमार।
अच्छा दिनेश, क्या इस समय स्थिति है यहाँ पर, क्या दिक्कतें आ रही हैं?
भैया यहाँ पर जो स्थिति बहुत ख़राब है, कटान बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है, लोगों के अंदर इसका डर बना हुआ है, कभी न कभी किसी न किसी वक्त गांव में पानी घुस सकता है, लोगों की झोपड़पट्टी बह सकती हैं, इसलिए लोगों के मन में डर की शंका तो बनी हुई है। अब मगर मजबूरन यहाँ पर लोगों को रहना पड़ रहा है, क्योंकि रहने के खाने की दिक्कतें आएंगी, बाहर जाना पड़ेगा, लोगों को सीधा किसान की दिक्कतें आएंगी, जानवर ले जाने में दिक्कतें आएंगी, मगर कुछ न कुछ तो लोगों को अपने रहने के लिए व्यवस्था करनी ही पड़ेगी और यहाँ से जल्द से जल्द हम लोगों को हटना पड़ेगा, अपन झोपड़पट्टी छोड़ के भागना पड़ेगा। इसलिए कुछ न कुछ तो उपाय हम लोगों को अपने बारे में करना पड़ेगा।
अच्छा, ये कितने दिनों से देख रहे हैं?
अब जब से बारिश चालू हुई है तकरीबन एक महीने पंद्रह दिन से तो ज़्यादातर कटान बढ़ती जा रही है। घाघरा ज़्यादा से ज़्यादा जलस्तर बढ़ता जा रहा है घाघरा का, और अपना जो है कटान बहुत तेज़ी से लगातार बढ़ती जा रही है। हम लोगों की झोपड़पट्टियों के पास तक, नज़दीकियों तक आ चुकी हैं।
जी, आप ये बताइए कि क्या समस्या है?
हम भैया आए थे घूमने अपने दीदी के वहाँ, आज गुड़िया थी, वही त्यौहार देने आए थे, तो वहाँ से देखा काफ़ी सुंदर नज़ारा था।
हाँ हाँ। हाँ।
वैसे फ़िलहाल फिर यहाँ घूमने आए, फिर जब जो दिख रहा है ये यहाँ से हमने इसको देखा, मतलब कि धारा का मतलब का जल स्तर बढ़ गया है, तो मतलब कि धारा कट रही है बराबर, तो यहाँ के लोगों के लिए ये काफ़ी बढ़ गया है, तो मतलब कि धारा कट रही है बराबर, तो यहाँ के लोगों के लिए ये काफ़ी खतरा बढ़ सकता है।
तो देखिए, खतरा जो है वो बढ़ सकता है क्योंकि लगातार जलस्तर बढ़ रहा है। ऐसे में जो कटान है वो बढ़ती जा रही है। जब कटान कटती है तो तराई क्षेत्रवासियों के लिए भी और दिक्कतें बढ़ जा रही हैं। इस कटान में किसानों की तमाम सारी जो है खेती बाड़ी इसी में डूब जाती है, जिससे उनके खाने पीने की व्यवस्था की भी काफ़ी जो है बड़ी समस्या पैदा हो जाती है। लगातार कई सालों से कटान हो रही है। ऐसे में तमाम ऐसे गांव हैं जो बाढ़ की चपेट में आने के बाद जो है वो पूरी तरह से समाप्त हो गए हैं। अब ऐसे लोगों के लिए बड़ी समस्याएं भी सामने आ रही हैं। सतीश कश्यप, ABP Ganga, बाराबंकी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।